गुजरात विधायक दलित नेता जिग्नेश मेवानी अचानक अलवर के खैरथल पहुंचे। दो अप्रैल को भारत बंद के दौरान पुलिस गोली से खैरथल में एक युवक की हत्या के परिजनों से मिलने वे खैरथल पहुंचे थे। देर रात जिग्नेश मेवानी के अलवर आने की सूचना से प्रशासन में हडक़ंप मच गया और क्षेत्र में धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई। संभावना थी कि पुलिस जिग्नेश मेवानी को खैरथल नहीं जाने देगी, लेकिन जिग्नेश के अचानक खैरथल पहुंचने से प्रशासन में अफरा तफरी मच गई। टोल नाके पर जिग्नेश मेवानी को रोका गया, लेकिन उन्होंने आश्वासन दिया कि वो किसी तरीके की कोई सभा नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि सिर्फ पीड़ितों के हाल जानने आए हैं। इस दौरान मेवानी ने पुलिस द्वारा दलितों पर किए अत्याचार को एक आंदोलन के रूप में उठाने की बात कही। मेवानी ने कहा कि वसुंधरा सरकार हर मोर्चे पर विफल रही है और प्रदेश में दलितों पर अत्याचार लगातार बढ़ रहे हैं।
कल जयपुर में राजस्थान की पूरी सिविल सोसाइटी और करीब पैंतीस संगठन और सारी पॉलिटिकल पार्टीज के लोग एक मंच पर आकर दो अप्रैल और दो अप्रैल के बाद दलितों के ऊपर जो हिंसा हुई, उनका जो उत्पीड़न हुआ, उनके ऊपर जो गलत मुकदमे दर्ज किए गए, पूरे सामने सारे मामलों की एक जन सुनवाई होगी जिसमें विक्टिम खुद अपनी बात रखेंगे और सारे सामाजिक कार्यकर्ता भी बात रखेंगे कि किस प्रकार से वसुंधरा राजे का विकास का मॉडल भी मोदी जी के विकास के मॉडल की तरह ही कास्टिस्ट और कम्युनल बन चुका है।
हम्म हम्म जी, अभी मौजूदा स्थिति में आप खैरथल होकर आए तो वहाँ क्या आपने देखा?
वहाँ पर देखा कि घर में घुस घुस कर बहनों को बहुत मारा भी पीटा है, उनके साथ गाली गलौच हुआ है, गंदी भाषा का प्रयोग हुआ है, कास्टिस्ट रिमार्क्स किए, एक छोटे से बच्चों को पुलिस के लोगों ने पटक पटक
हम्म हम्म
यहाँ मारा, यहाँ मारा,
कर मारा, उसके मुंह तोड़ दिया, आज भी
हम्म
पटक दिया उसने।
उसके ऊपर जख्मों के निशान है। एक बहन जो बहुत ही दुबली पतली सी मासूम सी बहन है, उसकी छाती के ऊपर एक पुलिस वाला चढ़ गया।
हम्म
तो ये बहुत ही बर्बरता हमने आज देखा है।
हम्म हम्म
मुझे लग रहा है यही सारी बात बाहर ना आए, इसलिए हमारी एंट्री को रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है।
हम्म जी, धारा एक सौ चौवालीस जो लगाई गई वो इसी वजह से आपको एंट्री रोकने के
हाँ,
पंद्रह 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 को रोका गया था जयपुर में।
लिए। तो अब आगे क्या कर रहे हैं आप, अगली रणनीति क्या है आप?
अरे इतना लड़ रहे हैं, धारा एक सौ चौवालीस से कौन डरता है।
जी जी, अब कल क्या करने वाले हैं जयपुर में आप?
यही जैसा कि कहा, जन सुनवाई होगी, लोगों के मुद्दों की बात होगी।
जी
देखिए, पिछली बार भी मैं जब आया था तो हमारा मकसद क्या था कि विक्टिम्स को मिले और बाबा साहब के ऊपर बात करें।
जी हम्म
अंबेडकर जयंती का सेलिब्रेशन था, तो क्या राजस्थान के अंदर डॉक्टर भीमराव बाबा साहब अंबेडकर और हमारे संविधान के मूल्यों के ऊपर बात करने के लिए कोई प्रतिबंध है क्या?
जी जी, ठीक बात।